Hello everyone, welcome back to my channel Smartiee zone. तो इस वीडियो में हम जानेंगे IBPS RRB clerk की जो न्यू नोटिफिकेशन आने वाली है 2023 की, उसकी कंप्लीट डिटेल्स, जिसमें कि हम syllabus, exam pattern, age limit, salary और वैकेंसी कितना आता है और कट ऑफ क्या जाती है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। तो आज से मैं एक सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ गवर्नमेंट जॉब का, जितने भी अपकमिंग गवर्नमेंट जॉब है उसकी जानकारी यहाँ पर आपको मिलेगी, कंप्लीट डिटेल्स एक वीडियो में, ठीक है। तो सबसे पहले हम जानते हैं IBPS RRB clerk के बारे में कि ये वैकेंसी कब तक आएगा और कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी होने वाली है। तो इसके exam date पहले ही क्लियर कर दिया गया था आईबीपीएस के द्वारा, ठीक है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ था जिसमें कि exam date क्लियर था और exam date आपका क्लियर है, देख सकते हो 12, 13 और 19 तारीख को आईबीपीएस क्लर्क प्री का एग्ज़ाम होना है, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें आपका नोटिफिकेशन कब तक आएगा, तो लगभग 40 से 42 दिन पहले नोटिफिकेशन आता है एग्ज़ाम से। तो आप मान के चलो जून एंड तक आपको नोटिफिकेशन कंफर्म देखने को मिलेगा, ठीक है। जून 25 से 30 के बीच में आपको ये नोटिफिकेशन कंफर्म देखने को मिल सकता है आईबीपीएस के ऑफिशियल वेबसाइट पे। एंड अगर हम बात करें आगे की प्रोसेस की, तो जो इसका प्रीलिम्स एग्ज़ाम होना है वो यहाँ पर मेंशन है, जो कि आप देख सकते हो कब होना है, 12, 19 और 13 को होना है। उसके बाद फिर इसका मेन एग्जामिनेशन भी कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। तो वो सारे प्रोसेस भी यहाँ पर जल्दी कराए जाते हैं। आईबीपीएस का जब भी नोटिफिकेशन आता है तो आपको ज्वाइनिंग बहुत जल्दी मिल जाता है। अब इसमें नंबर ऑफ पोस्ट आते हैं, लेकिन जो एक्सपीरियंस वाला पोस्ट होता है वो आप नीचे देख सकते हो, यहाँ पर मेंशन है। और जिसमें एक्सपीरियंस नहीं चाहिए होता है वो है आपका ऑफिस असिस्टेंट, जिसको हम क्लर्क भी बोलते हैं, ठीक है। मल्टीपर्पज़ लिखा हुआ है। इस वैकेंसी की हम बात करें तो लगभग आपकी जो प्रीवियस ईयर में वैकेंसी आई थी वो चार हज़ार चार सौ तिरासी आई थी। ये आपका नोटिफिकेशन के टाइम दिया गया था और ज्वाइनिंग के टाइम ये बढ़कर आपका पैंतालीस सौ सड़सठ हो गया था, ठीक है। तो जो क्लर्क की वैकेंसी आती है इसमें, उसमें कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा जाता है। और पीओ के भी आईबीपीएस की तरफ से वैकेंसी निकाला जाता है, आरआरबी पीओ की, तो वो मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं पीओ की जानकारी दूंगा, ठीक है। तो जो क्लर्क की वैकेंसी रहेगी आप देख सकते हो पैंतालीस सौ से ऊपर रहेगी। अगर इसके हम एग्ज़ाम फ़ी के बारे में बात करें तो एग्ज़ाम फ़ी क्या रहेगा, जो फॉर्म आप भरोगे एस सी एस टी से बिलोंग करते हो तो एक सौ पचहत्तर रुपये आपको लगने वाला है। ओ बी सी और आपका जो जनरल कैटेगरी है उन सारे के लिए आप देख सकते हो आठ सौ पचास लगेगा, ठीक है। आगे हम बात करें Age Limit की, तो अठारह से अट्ठाईस साल के बीच Age Limit रहेगा आरआरबी क्लर्क का। एंड अगर हम नीचे रिलैक्सेशन की बात करें तो एस सी एस टी वाले को फाइव ईयर मिलता है, ओ बी सी वाले को थ्री ईयर मिलता है और पी डब्ल्यू बी डी से जो बिलोंग करते हैं वो टेन ईयर यहाँ पर रिलैक्सेशन ले सकते हैं। एंड आगे हम बात करें तो यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस है प्री, मेन और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है। यहाँ पर कोई भी इंटरव्यू नहीं है क्लर्क की एग्ज़ाम में, आपके आईबीपीएस हो या एसबीआई हो, किसी भी एग्ज़ाम में क्लर्क के इंटरव्यू नहीं होता बैंकिंग सेक्टर में, ठीक है। तो क्लर्क में यहाँ पर इंटरव्यू नहीं है। आरआरबी क्लर्क की हम बात करें तो मेन और प्री एग्ज़ाम होना है, जिसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। प्री क्वालिफाइंग रहता है, मेन एग्जामिनेशन के बेसिस पे आपका मेरिट बनता है। नीचे चले तो प्री का जो Syllabus है बहुत ईजी है। प्री का Syllabus आप देख सकते हो, चालीस नंबर का चालीस क्वेश्चन रहेगा रीजनिंग से, चालीस नंबर के चालीस क्वेश्चन रहेंगे न्यूमेरिकल एबिलिटी से। लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन रहती है कि कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई जाता है। हम लास्ट ईयर देखें उससे प्रीवियस ईयर में चले जाए, कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई जाता है यहाँ पर। तो अच्छी एक्यूरेसी आपकी होनी चाहिए, तभी आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हो। फोर्टी फाइव मिनट्स टाइम यहाँ पर दिए जाते हैं। आगे हम देखें तो आगे जो आपका यहाँ पर माइनस मार्किंग रहेगा वो वन बाई फोर्थ रहेगा, ठीक है। माइनस मार्किंग यहाँ पर वन बाई फोर्थ होता है, तो इस चीज़ को ध्यान में आपको रख के चलना है। मेन एग्जामिनेशन है उसको भी आप देख सकते हो, यहाँ पर भी कुछ नंबर ऑफ सब्जेक्ट है। तो पहले मैं आपको दिखाया था मेन एग्जामिनेशन का एग्जाम पैटर्न और सब्जेक्ट, उसके बाद हम यहाँ पर टॉपिक वाइज Syllabus भी देखेंगे। तो सबसे पहले आप देख लो Syllabus जो है वो क्या है। तो रीजनिंग आपका रहेगा पचास नंबर का चालीस क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस चालीस नंबर चालीस क्वेश्चन, न्यूमेरिकल एबिलिटी पचास नंबर चालीस क्वेश्चन, ठीक है। और हिंदी इंग्लिश जो रहेगा पेपर आपका लैंग्वेज पेपर वो चालीस नंबर का चालीस क्वेश्चन रहेंगे। कंप्यूटर से चालीस क्वेश्चन बीस नंबर का। टोटल एग्ज़ाम जो होना है वो आपका दो सौ में दो सौ क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। दो सौ नंबर का दो सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा और दो घंटा यहाँ पर टाइम भी दिया गया है। तो ये कुछ यहाँ पर एग्ज़ाम पैटर्न है आपका मेन एग्जामिनेशन का। अगर हम प्री के Syllabus की बात करें, रीजनिंग में आप देख सकते हो प्री मेन का ऑलमोस्ट सेम Syllabus होता है। आप यहाँ पर देख लो प्री का जो Syllabus होगा रीजनिंग में उसमें क्या होगा, ऑड ऑड वन आउट होगा, एनालॉजी से क्वेश्चन रहेंगे, syllogism, coding decoding, blood relation, alpha test series, सब कुछ यहाँ पर रहेगा जो कि बैंकिंग सेक्टर में होता है, ठीक है। Ranking and timing, direction sense, decision making, figure series, सब कुछ यहाँ पर रहने वाला है, ठीक है। तो ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि आप अच्छे से प्रिपरेशन कर सको। और क्वांट की हम बात करें, decimal fraction, S I, time and work, average, partnership, ratio and proportion, ठीक है, केस स्टडी, और आप देख सकते हो परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन से भी क्वेश्चन रहेगा। H C H C F and L C M से क्वेश्चन रहेंगे, profit and loss, C I से आपका क्वेश्चन रहेगा, टाइम एंड वर्क और सिंप्लीफिकेशन, ये सब यहाँ पर होना है। टाइम एंड डिस्टेंस से भी क्वेश्चन रहेगा। फिर इंग्लिश के Syllabus की बात करें तो स्पॉटिंग एरर रहने वाला है, पारा जम्बल वर्ड रहेगा, ठीक है, इडियम एंड फ्रेजेस रहेगा, कंप्रहेंशन रहेगा, filling the blank, cloze test और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन आते हैं। नीचे हम चलें तो नीचे फिर आपका आता है जो नेक्स्ट Syllabus है वो हिंदी का आप देख सकते हो। यहाँ पर जो आपका पैराग्राफ से क्वेश्चन रहने वाला है, फिलिंग द ब्लैंक से भी क्वेश्चन रहेगा। आगे चले तो कंप्यूटर का सेक्शन भी आप यहाँ पर देख लो, शॉर्टकट की से पूछे जाएंगे, नेटवर्किंग, एमएस ऑफिस और डाटाबेस से क्वेश्चन होने वाले हैं, और history and future of computer से भी क्वेश्चन रहेंगे। तो ये सब भी आप देख लेना, ठीक है। जनरल अवेयरनेस से आप देख सकते हो क्या क्या यहाँ पर पूछा जाएगा। आ, जो कंट्रीज़ हो गया उसके बारे में पूछा जा सकता है, इंडिया एंड इंटरनेशनल इकोनॉमी से भी क्वेश्चन रहेगा, बैंकिंग टर्म से भी क्वेश्चन रहेंगे, आरबीआई, बुक एंड ऑथर से यहाँ पर क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है। तो ये आपका पूरा Syllabus है जो कि IBPS RRB Clerk में टॉपिक वाइज पूछा जाता है। नेक्स्ट हम चले Syllabus के बारे में बात कर लिया है तो अब Salary के बारे में बात कर लेते हैं। जो आपका क्लर्क का Salary है वो आप देख सकते हो नीचे यहाँ पर मेंशन है ऑफिस असिस्टेंट जिसे हम बोलते हैं इस पोस्ट को, तो यहाँ पर पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के बीच में आपकी Salary रहेगी। तो ये कुछ Salary वगैरह हो गया है। अब हम बात करते हैं लास्ट ईयर जो कट ऑफ गई थी उसके बारे में। जो कट ऑफ रहता हुआ क्या रहता है आप देख सकते हो, सेवेंटी वन भी गया है, सिक्सटी फोर भी गया है, सेवेंटी फाइव भी गया है। आउट ऑफ एट्टी में आपको दिखा रहा हूँ, अस्सी में ये कट ऑफ गए हैं, छिहत्तर भी कट ऑफ जाती है। हाईएस्ट कट ऑफ अभी हमें सेवेंटी सिक्स देखने को मिला है, ठीक है। तो सेवेंटी सिक्स के अराउंड भी कट ऑफ कुछ स्टेट के गए हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पर कट ऑफ जो है वो हाई रहता है, जिसके कारण बहुत सारे कैंडिडेट इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, ठीक है। जो क्वेश्चन का लेवल रहता है उतना हार्ड नहीं रहता है, ईजी रहता है, लेकिन यहाँ पर एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। तो ये है कुछ कंप्लीट जानकारी IBPS RRB Clerk Notification के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि आपने ये वीडियो देख लिया है, तो आगे आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी जानकारी लेने के लिए अलग वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि मैंने यहाँ पर कंप्लीट कवर कर लिया इस वैकेंसी को। जो कुछ भी था डिटेल आपको जानना था मैंने आपको बता दिया है। तो ये है आज के वीडियो। अगर हम फॉर्म फिलअप की बात करें तो मैंने आपको बता दिया है कब से फॉर्म फिलअप शुरू होगा। जैसे ही फॉर्म फिलअप शुरू होगा तो मैं आपको एक वीडियो डालकर नोटिफिकेशन दे दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.